siwan जिले के मैरवा थाना परिसर में जनता दरबार का आयोजन किया गया, जिसमें भूमि विवाद के 10 मामले सामने आया है। सीओ राहुल कुमार और थाना प्रभारी प्रमोद शाह ने एक एक करके सभी फरियादियों की समस्या सुनते हुए कागजात की जांच करते हुए छह मामले में प्रतिवादी पर नोटिस जारी करने का निर्देश दिया है। इसमें मैरवा के करछुही बाजार के अर्जुन कुमार मदेशिया ने उसी गांव के डोमा पासी भीम पासी पर दखल कब्जा करने का आरोप लगाया है। धमौर के निराश देवी ने निमिया टोला के विजय चौहान पर दखल कब्जा करने का आरोप लगाई है। हरपुर के ब्रिज किशोर दीक्षित ने बहुचक के रामजीत तिवारी पर फर्जी कागजात बनाकर अंचल कर्मियों के मिली भगत से फर्जी तरीके से नेट पर चढ़वाकर जमीन हड़पने का आरोप लगाया है। पचलखी गांव के रविता देवी ने मोहन चौधरी पर दखल कब्जा करने का आरोप लगाई है। बिंदु देवी ने रमेश शाह पर जबरन कब्जा करने का आरोप लगाई है। बतिया टोला के कुसुम देवी ने बहुचक के दिलीप यादव, रामायण चौधरी, सुरेश चौधरी पर जबरन दखल कब्जा का आरोप लगाई है। पचलखी के रवि रंजन कुमार ने उसी गांव के मोहन यादव पर जबरन हिस्सा हड़पने का आरोप लगाया है। अनुग्रह नगर के नीरा कुमारी देवी ने उसी गांव के जीतू द्विवेदी पर दखल कब्जा करने का आरोप लगाया है। सीओ ने सभी प्रतिवादी को नोटिस जारी करते हुए अगले शनिवार को दोनों पक्षों को कागजात के साथ उपस्थित होने का निर्देश दिया है। इस संबंध में सीओ राहुल कुमार ने बताया कि जनता दरबार में कुल 10 मामले भूमि पर जबरन कब्जा करने को लेकर आया था, जिसमें सभी प्रतिवादी को नोटिस किया गया है। उन्होंने कहा कि अगर नोटिस देने के बाद पक्ष या विपक्ष नहीं आता है तो उस पर 107 की कार्रवाई किया जाएगा। डाटा ऑपरेटर कंचन जायसवाल के साथ पुलिस बल मौजूद रहे।